थर्ड पार्ट की शुरुआत में हम देखते हैं कि होंगजू सिन्यू के साथ जाने के लिए मना कर देती है, मगर सिन्यू कहता है कि मैं चाहता हूँ कि तुम मेरे साथ आओ। होंगजू कहती है कि टेंपल अब टूट चुका है, अब आपका मुझसे क्या काम। सिन्यू कहता है कि मुझे तुम्हें कुछ देना है। होंगजू पूछती है क्या देना है। सिन्यू होंगजू को वो संदूक दिखाता है और कहता है कि ये तुम्हारी अमानत है। होंगजू सिन्यू से कहती है कि आपसे किसने कहा कि ये छोटा सा बॉक्स मेरा है। सिन्यू कहता है कि ये बॉक्स तुम्हें तांत्रिक ओनोई ने दिया है। होंगजू सिन्यू से पूछती है कि वैसे इसके अंदर है क्या। सिन्यू कहता है कि तुम खुद ही खोल कर देख लो, वैसे भी ये तुम्हारा है। होंगजू कहती है कि मेरा दिल नहीं कर रहा इसे खोलने का, ऐसा लगता है इसमें किसी की अस्थियाँ होंगी। सिन्यू कहता है कि इसमें खजाना या फिर कोई कीमती चीज़ भी हो सकती है। इसके बाद हम देखते हैं कि होंगजू उस बॉक्स को अपने घर में लेकर आ जाती है और तांत्रिक उनोई की बातों को याद करती है। तांत्रिक उनोई ने होंगजू से कहा होता है कि अपने पिता की चिंता मत करो, वो अनंत सफ़र पर निकल चुके हैं और यही उनकी इच्छा थी। ये सुनकर होंगजू रो रही होती है। तांत्रिक उनोई होंगजू को दिलासा देती हैं और उसे कहती हैं कि तुम चिंता मत करो, सब ठीक हो जाएगा। तांत्रिक उनोई कहती हैं कि तुम बेवकूफ़ों की लोगों से घिरी हुई हो, किसी को भी ये नहीं पता कि तुम कितनी कमाल की लड़की हो। इसके बाद वो उस बॉक्स को खोलने लगती है, लेकिन उस बॉक्स का लॉक इतना ज़्यादा अजीब और अलग होता है कि होंगजू उसे खोल ही नहीं पाती है। कुछ देर बाद सिन्यू होंगजू को कॉल करता है और पूछता है कि क्या तुमने बॉक्स खोला? क्योंकि सिन्यू उस बॉक्स के अंदर क्या है ये जानना चाहता था, इसलिए वो बॉक्स के बारे में होंगजू से पूछ रहा था। होंगजू बताती है कि मैं वो बॉक्स नहीं खोल पाई, उस बॉक्स को खोलने के लिए कुल्हाड़ी की ज़रूरत है और मेरे घर पे कुल्हाड़ी नहीं है। सिन्यू होंगजू से कहता है कि उस बॉक्स को जल्दी से खोलने की कोशिश करो। अगले दिन हम होंगजू को ऑफिस में देखते हैं और सेबियल उससे कहती है कि क्या तुम हमारे लिए हैंगओवर ड्रिंक ला सकती हो। होंगजू के बॉस मिस्टर गोंग सेबियल से कहती हैं कि रहने दो, इससे कुछ भी लाने के लिए मत कहो। अगर इसने हमारे बारे में इंस्पेक्शन डिवीज़न में शिकायत कर दी कि हम इसे उल्टे सीधे काम करवा रहे हैं तो प्रॉब्लम हो जाएगी। होंगजू वहाँ कहती है कि ऐसा कुछ भी नहीं है। होंगजू फिर वहाँ से ग्रीन हाउस चली जाती है प्लांट्स देखने के लिए, क्योंकि उसे स्ट्रीट पर गमले लगवाने थे। इसके बाद हम देखते हैं कि सिन्यू होंगजू को फिर से कॉल करता है उस बॉक्स के बारे में पूछने के लिए। सिन्यू होंगजू से पूछता है कि क्या तुमने उस बॉक्स को खोल लिया? होंगजू कहती है कि नहीं, अभी तक मैंने उस बॉक्स को नहीं खोला है। सिन्यू पूछता है कि तुमने अभी तक उसे क्यों नहीं खोला? होंगजू बताती है कि क्योंकि मैं बिज़ी हूँ। तभी होंगजू के पास एक बच्चा आता है और कहता है आप इस झूले पर बैठ के नहीं खा सकती हैं। सिन्यू ये सब सुन लेता है और होंगजू से कहता है कि जल्दी से घर जाओ और उस संदूक को खोलो और उस संदूक को खोलने के बाद मुझे कॉल करना। सिन्यू होंगजू से बहुत ही ज़्यादा रूड हो जाता है और होंगजू सिन्यू से कहती है कि आप मुझे बिल्कुल भी इज्जत नहीं देते हैं। फिर सिन्यू होंगजू से कहता है कि पहले तुम उस बॉक्स को खोलो, फिर मैं तुम्हें किसी शिकायत का मौका नहीं दूंगा। और ये कहने के बाद सिन्यू फ़ोन रख देता है। सिन्यू के फ़ोन कट करने की वजह से होंगजू बहुत ही ज़्यादा गुस्से में आ जाती है। तभी वो झूला टूट जाता है और, और होंगजू नीचे गिर जाती है। अगले सीन में हम देखते हैं कि क्योंग सिन्यू के पास आया होता है होंगजू सिटी में काम करने के लिए ऑफ़र देने के लिए। वैसे क्योन होंगजू सिटी का ओनर नहीं बल्कि पॉलिसी एडवाइज़र होता है। सीनियो क्योंग से कहता है कि तुम्हें पता है कि मेरी फ़ीस कितनी ज़्यादा है और तब भी तुम मुझे जॉब ऑफ़र करने के लिए आए हो। क्योंग कहता है कि मुझे पता है, लेकिन मुझे इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है क्योंकि मुझे लगता है कि तुम सिर्फ पैसों के लिए काम नहीं करते हो। सीनियो क्योंग से कहता है कि ठीक है, मैं तुम्हें सोच के बताऊंगा, और फिर क्योंग वहाँ से चला जाता है। इसके बाद हम देखते हैं कि होंगजू सीनियो को वीडियो कॉल करती है और वो सीनियो के सामने कुछ अजीब और फनी मंत्रों से उस बॉक्स को खोलने की कोशिश करती है। इन सब के बाद होंगजू सीनियो से गुस्से में कहती है कि मैं इस बॉक्स को खोलने के बाद तुम्हें कॉल करूँगी, तब तक मुझे कॉल मत करना। अगले सीन में हम देखते हैं कि सीनियो जिस लॉ फर्म में काम करता है वहाँ का मालिक अपने सभी एम्प्लॉयज़ से अपनी बदतमीज़ी के लिए माफ़ी मांगता है और वो माफ़ी तो ऐसे मांगता है जैसे एहसान कर रहा हो। इसके बाद उनका बॉस बाहर सभी से आके फिर से सॉरी करता है। माफ़ी मांगने के बाद वो वहाँ से जा रहा होता है, मगर कोई भी एम्प्लॉय उसे अच्छे से रिस्पॉन्स नहीं देता है, जिसकी वजह से वो गुस्सा हो जाता है और सीनियो तो उसे फुल इग्नोर करता है। ये सब देखने के बाद उनका बॉस उनसे और भी ज़्यादा चिढ़ जाता है और कहता है कि मैंने तुम्हें जो घड़ियाँ दी हैं उन घड़ियों पर मैंने पूरे पचास करोड़ खर्च कर दिए हैं और फिर भी तुम लोग मुझे ऐसा रिस्पॉन्स दे रहे हो। वो बॉस सीनियो से कहता है कि क्या तुम मुझे रिस्पेक्ट के साथ विदा नहीं करोगे? सीनियो कहता है कि मैं ऐसा नहीं करने वाला क्योंकि मैं अब से इस फर्म का एम्प्लॉय नहीं हूँ। वो कहता है कि मैं रिज़ाइन दे रहा हूँ। उन सभी का बॉस तो सीनियो को देखता ही रह जाता है और सीनियो फिर वहाँ से चला जाता है। इसके बाद हम होंगजू को देखते हैं जो जो कि अपने घर का बल्ब सॉकेट ठीक कर रही होती है, लेकिन उसे ठीक करते हुए वो गिर जाती है और उसे चोट लग जाती है। तभी हम देखते हैं कि वहाँ क्योंग आता है और होंगजू को संभालता है और कहता है कि तुम ये सब काम क्यों कर रही हो, मुझे तुम बोल देती मैं ये कर देता। होंगजू क्योंग से कहती है कि तुम यहाँ नहीं थे इसलिए मैंने तुमसे ये काम करने के लिए नहीं कहा। फिर क्योंग होंगजू की चोट को देखने लगता है, मगर फिर हम देखते हैं कि वहाँ क्योंग नहीं होता है और ये सब होंगजू का बस एक ड्रीम होता है। फिर हम देखते हैं कि उस बॉक्स का लॉक अपने आप खुल जाता है और होंगजू ये देखती है। फिर ये सीन यहीं पर कट हो जाता है। इसके बाद सीनियो अपने डैड के पास आता है। सीनियो के डैड उससे कहते हैं कि मैंने सुना कि तुमने अपनी जॉब छोड़ दी, अब तुम थोड़ा रेस्ट करो, फिर से जॉब ढूंढने मत लग जाना। सीनियो के डैड को भी उसकी बीमारी के बारे में पता होता है। सीनियो अपने डैड से कहता है कि जब मैं स्कूल में था तो मुझे लगा था कि आप नहीं बच पाएंगे, लेकिन फिर भी देखिए आप ज़िंदा हैं। सीनियो के डैड उससे कहते हैं कि हम दोनों के हालात बहुत अलग थे, तुम्हें एक लाइलाज बीमारी है, थोड़ा आराम करने के बाद तुम शादी की तैयारी करो। तभी वहाँ सीनियो की मॉम आती हैं और सीनियो के डैड से कहती हैं कि तुम तुम इसे शादी करने के लिए फोर्स क्यों कर रहे हो। इधर हम देखते हैं कि होंगजू उस बॉक्स को खोलती है और उसमें उसे एक किताब मिलती है। उस किताब के अंदर कई सारे मंत्र होते हैं, जिन जिन मंत्रों को सही से इस्तेमाल करने के बाद कोई भी इच्छा पूरी की जा सकती है। अगले दिन होंगजू अपने ऑफिस जा रही होती है, तभी वो सिन्यू से टकरा जाती है। सिन्यू होंगजू से पूछता है कि क्या तुमने उस बॉक्स को खोला? होंगजू कहती है कि नहीं, मैंने अभी तक नहीं खोला। सिन्यू होंगजू से कहता है कि तुम्हें एक काम दिया है, तुम वो भी ढंग से नहीं कर पा रही हो। सिन्यू कहता है कि अगर तुम उस संदूक को नहीं खोल पा रही हो तो मुझे वापस कर दो, मुझे नहीं लगता कि वो संदूक तुम्हारी है। होंगजू इस पर कहती है कि नहीं, मैं संदूक वापस नहीं करूँगी, मुझे लगता है कि वो संदूक मेरी ही है। सिन्यू इस पर पूछता है कि क्या तुमने संदूक खोला है? होंगजू बताती है कि मैंने उसे नहीं खोला, वो अपने आप खुल गया। सिन्यू उस पर कहता है कि फिर तुमने मुझे कॉल क्यों नहीं किया? होंगजू इस पर कहती है कि मैंने कहा ना, मैंने उसे नहीं खोला, वो अपने आप खुल गया। मैंने तुमसे ये कहा था कि अगर मैं उस संदूक को खोलूँगी तब मैं तुम्हें कॉल करूँगी, लेकिन मैंने उस संदूक को नहीं खोला था। होंगजू बताती है कि उस संदूक में मुझे एक किताब मिली जिसमें एक तांत्रिक ने कई सारे मंत्र लिखे हैं, इच्छाओं को पूरे करने वाले मंत्र। तभी वहाँ क्योंग आ जाता है और होंगजू और सिन्यू को बात करते हुए देख लेता है और पूछता है कि क्या तुम दोनों एक दूसरे को पहले से जानते हो? होंगजू बताती है कि हाँ, हम टेम्पल के मामले में एक दूसरे से मिले थे। होंगजू क्योंग से बात करते वक्त बहुत ही ज़्यादा शर्मा रही होती है और अपने बालों को पीछे कर रही होती है और सिन्यू ये देख लेता है और होंगजू से पूछता है कि तुम अपने बालों को पीछे क्यों कर रही हो? ये सुनने के बाद होंगजू सिन्यू पर चिढ़ जाती है। फिर सिन्यू होंगजू को बताता है कि मैंने सिटी हॉल ज्वाइन कर लिया है और आज मेरा पहला दिन है। इसके बाद होंगजू अपने ऑफिस आती है और वो देखती है कि सिटी हॉल के फॉर्म पर क्योंग ने उसकी तारीफ़ की होती है और ये देखने के बाद सो जियोंग और सेबियोल उससे बहुत ही ज़्यादा जेलस होते हैं। सेबियोल होंगजू के पास आती है और सेबियोल होंगजू से कहती है ये ईमेल पढ़ने के बाद ब्लश करना बंद करो, चेहरा पूरा गुलाबी हो गया है तुम्हारा। फिर हम देखते हैं कि मिस्टर क्योंग सिन्यू को उसका कैबिन दिखाते हैं और फिर वहाँ से चले जाते हैं। वहाँ एक एम्प्लॉय होता है जो सिन्यू को गाइड करने वाला होता है। सिन्यू उस एम्प्लॉय से कुछ फाइल्स की डिटेल्स मांगता है, लेकिन वो एम्प्लॉय बहाना बनाता है। सिन्यू उससे कहता है कि तुम ज़्यादा अपना दिमाग मत चलाओ और जो कहा जा रहा है वो करो। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि होंग मिस्टर क्योंग के भेजे हुए मेल को पढ़ रही होती है और अजीब तरीके से मुस्कुरा रही होती है। तभी पीछे से सिन्यू आता है और होंगजू ये देखकर डर जाती है। इसके बाद सिन्यू होंगजू से कहता है कि उस बॉक्स में से निकली उस बुक को देखना चाहता हूँ। होंगजू कहती है कि ठीक है, मैं कल उस बुक को अपने साथ लेकर आ जाऊंगी। सिन्यू कहता है कि नहीं, मुझे उस बुक को अभी देखना है। होंगजू कहती है कि मैं इतनी रात में किसी को भी अपने साथ अपने घर लेके नहीं जाने वाली। सिन्यू रिक्वेस्ट करता है और होंगजू फिर मान जाती है। सिन्यू और होंगजू होंगजू के घर के पास पहुंच जाते हैं। होंगजू सिन्यू को उसके घर के गली के बाहर ही गाड़ी रुकवा देती है और कहती है कि अगर गाड़ी से जाएंगे तो ज़्यादा वक्त लग जाएगा। होंगजू गाड़ी से उतरकर अपनी घर की तरफ चली जाती है। सिन्यू होंगजू से कहता है कि मेरे लिए रुको, लेकिन वो नहीं रुकती और चली जाती है। जब वो अपने घर जा रही होती है तभी वहाँ रास्ते में उसे एक शराबी मिलता है जो उसे परेशान करने लगता है। तभी पीछे से सिन्यू आता है और उस शराबी को होंगजू से दूर कर देता है। होंगजू इन सब चीज़ों से काफ़ी ज़्यादा डर जाती है। सिन्यू होंगजू से कहता है कि तुम अपने परिवार के किसी सदस्य से कहा करो कि वो तुम्हें लेने के लिए आएँ। होंगजू सिन्यू से कहती है कि मेरा कोई परिवार नहीं है, मैं मैं अकेली हूँ। ये सुनने के बाद सिन्यू को होंगजू के लिए बुरा लगता है। वो दोनों बात करते करते घर पहुँच जाते हैं।
होंगजू पहले सिनियो को घर के बाहर रोकती है, लेकिन फिर वो कुछ सोचती है और मुस्कुराते हुए सिनियो को अपने घर के अंदर बुलाती है। और फिर हम देखते हैं कि होंगजू सिनियो से अपना इलेक्ट्रिक सॉकेट ठीक करवा रही होती है और यही बात सोच के वो मुस्कुरा रही थी। मगर सिनियो उस इलेक्ट्रिक सॉकेट को ठीक नहीं कर पाता है क्योंकि उसके हाथ कांपने लगते हैं उसकी बीमारी की वजह से। फिर होंगजू सिनियो को वो मंत्रों वाली किताब लाकर देती है और सिनियो उस मंत्र की किताब को खोलकर देखता है। सिनियो जब उस किताब को देख रहा होता है तभी वहाँ पर होंगजू उस किताब का मजाक उड़ाते हुए हंस रही होती है, मगर जब वो देखती है कि सिनियो इस किताब को बहुत ही गौर से घूर रहा है तब वो हंसना बंद कर देती है। और फिर वो सिनियो से किताब छीनकर कहती है कि तुमने इस किताब को देख लिया, अब तुम जाओ यहाँ से। सिनियो होंगजू के पास आकर कहता है कि मुझे तुमसे कुछ चाहिए। होंगजू कहती है कि क्या चाहिए तुम्हें? वो कहता है कि तुम उस किताब के सारे मंत्र रख सकती हो, मगर बस मुझे इसमें से एक मंत्र दे दो। और वो होंगजू से रिक्वेस्ट करता है मंत्र को देने के लिए। होंगजू सिनियो को एक मंत्र देने के लिए मान जाती है। अगले दिन हम फिर नायोन को सिटी हॉल में देखते हैं। वो वहाँ आकर होंगजू को देखती है और उससे पूछती है कि तुम यहाँ क्या कर रही हो। होंगजू भी उससे कहती है कि ये सवाल तो मैं तुमसे भी कर सकती हूँ। यहाँ हमें ये पता चलता है कि नायोन और होंगजू एक दूसरे को पहले से ही जानते हैं और इन दोनों की कॉन्वर्सेशन से ऐसा लगता है कि इनके बीच कुछ ठीक नहीं है। इसके बाद हम देखते हैं कि नायोन और होंगजू साथ बैठकर कॉफ़ी पी रहे होते हैं। होंगजू नायोन से कहती है कि मुझे नहीं लगता कि हम इतने करीब हैं कि हम साथ बैठकर कॉफ़ी पिएं। वहाँ पर नायोन होंगजू से पास्ट में जो कुछ भी हुआ है उसके लिए सॉरी कर रही होती है। अब उनके बीच पास्ट में क्या हुआ होता है ये तो हमें आगे ही पता चलेगा। मगर होंगजू नायन पर गुस्सा करती है और उसे माफ़ किए बिना ही वहाँ से जा रही होती है। तभी वहाँ पर सिन्यू आ जाता है और होंगजू से कहता है कि तुम ऐसा बोल रही हो जैसे तुमसे कभी गलती हुई ही ना हो। अगर कोई तुमसे माफ़ी मांग रहा है तो तुम्हें उसे माफ़ करने में दिक्कत क्या है। सिन्यू फिर होंगजू से कहता है कि अब मैं समझ गया कि तुम अकेले क्यों हो, क्योंकि तुम अपने पास किसी को आने ही नहीं देती हो। ये कहने के बाद सिन्यू वहाँ से चला जाता है और होंगजू वहाँ खड़ी रह जाती है। इसके बाद हम सिन्यू और नायोन को एक साथ कार में देखते हैं। नायोन सिन्यू को बताती है कि होंगजू स्कूल में अकेली रहती थी और मुझे उसके लिए बहुत बुरा लगता था, इसलिए मैंने उससे दोस्ती की थी। लेकिन फिर मुझे वहाँ एक सीनियर पसंद आ गया। लेकिन होंगजू और ये बोलकर नायोन वहाँ चुप हो जाती है और फिर वो कहती है कि जो, जो भी हुआ वो मुझसे बर्दाश्त नहीं हुआ और फिर मैंने होंगजू से दोस्ती तोड़ दी। अगले सीन में हम देखते हैं कि होंगजू एक रेस्टोरेंट आ जाती है। उस रेस्टोरेंट में उसके बॉस और उसके साथ के इंटर्न्स डिनर कर रहे होते हैं। होंगजू वहाँ आकर कहती है कि मुझे भी आप लोगों के साथ डिनर करना है। मिस्टर गोंग कहते हैं कि हम लोग डिनर नहीं मीटिंग कर रहे हैं। तभी होंगजू कहती है कि ठीक है, मुझे भी इस मीटिंग का हिस्सा बनने दीजिए। और वो मिस्टर गोंग से माफ़ी मांगती है और कहती है कि मैंने पास्ट में जो भी किया है उसके लिए मुझे माफ़ कर दीजिए। जानती हूँ बहुत देर हो चुकी है, लेकिन फिर भी मैं आपसे माफ़ी मांगती हूँ।
तभी वहाँ पर मिस्टर क्योंग और सिन्यू आ जाते हैं और मिस्टर गोंग उन दोनों को देख लेते हैं और मिस्टर गोंग सभी को अपने साथ शामिल कर लेते हैं और फिर वो सभी लोग डिनर करते हैं एक साथ। फिर हम देखते हैं कि सुजोंग मिस्टर क्योंग से पूछती है कि क्या वो आप ही थे जिसने सिटी हॉल के फॉर्म के ऊपर होंगजू की तारीफ़ की है? मिस्टर कोंग कहते हैं कि हाँ, मैं वही हूँ। ये सुनने के बाद सब हैरान रह जाते हैं। मिस्टर क्योंग बताते हैं कि होंगजू अच्छी तरीके से बात करती है और अच्छी तरीके से बिहेव करती है। इस पर सिनियो कहता है कि ये तो एक सिविल सर्वेंट का काम है, इसमें इसकी तारीफ़ करने की क्या ज़रूरत है। इसके बाद हम देखते हैं कि बाहर आकर सेबियल होंगजू पर गुस्सा करती है क्योंकि मिस्टर क्योंग ने होंगजू की तारीफ़ की होती है। सेबियल होंगजू से कहती है कि तुम हमसे दूर रहा करो, तुम्हें हमारे साथ इन्वॉल्व होने की कोई ज़रूरत नहीं है। वो सब वहाँ से चले जाते हैं। तभी पीछे से मिस्टर क्योंग आते हैं और होंगजू से कहते हैं कि मुझे तुमसे कुछ बात करनी है। मिस्टर क्योंग होंगजू को कपड़े गिफ्ट करते हैं क्योंकि होंगजू ने मिस्टर क्योंग को बचाने के लिए अपने कपड़े ख़राब किए थे। मिस्टर क्योंग होंगजू से पूछते हैं कि मैं जब भी तुमसे मिलता हूँ तो तुम्हारे गाल लाल हो जाते हैं, शायद इसलिए तुम्हारा नाम होंगजू है। होंगजू वहाँ कहती है कि ऐसा नहीं है, मैं जिसे पसंद करती हूँ उसी के सामने मेरे गाल लाल होते हैं। होंगजू फिर अपना लव कन्फेस कर देती है और कहती है कि मैं आपको पसंद करती हूँ और मुझे नहीं लगा था कि आप भी मुझे पसंद करते हैं। यहाँ पर मिस्टर क्योंग होंगजू को रोककर कहते हैं कि हाँ, मुझे तुम पसंद हो, मगर मैं तुमसे प्यार करता हूँ ये मैं नहीं कह सकता। अगर कोई अच्छा काम करता है और मेरे लिए कपड़े ख़राब करता है तो मैं उसकी तारीफ़ ज़रूर करूँगा और उसे कपड़े भी दूंगा। ये सब सुनने के बाद होंगजू मिस्टर क्योंग से कहती है कि ठीक है, मैं समझ गई। फिर मिस्टर क्योंग वहाँ से चले जाते हैं और होंगजू उदास हो जाती है। फिर पीछे से सिनियू आता है और होंगजू से कहता है कि शायद अगर कोई भी तुम्हारे साथ दरिया दिली दिखाता है और तुम्हारे साथ अच्छा बिहेव करता है तो तुम उसे अपना दिल दे बैठती हो, इसलिए तुम अपनी बेस्ट फ्रेंड के बॉयफ्रेंड को भी छीनना चाहती थी। होंगजू वहाँ सिनियू से कहती है कि अगर तुम्हें कुछ भी पता नहीं है तो मत बोलो। सिनियू कहता है कि जो दिख रहा है वही बता रहा हूँ। होंगजू गुस्से में कहती है कि ठीक, मेरे साथ जो भी हमदर्दी दिखाता है मैं उससे प्यार करने लगती हूँ क्योंकि किसी ने भी मुझसे प्यार किया ही नहीं। अगले दिन हम देखते हैं कि होंगजू हाईवे पर वर्कर्स के साथ मिलकर फ्लावर पॉट्स को लगवा रही होती है। फिर होंगजू ऑफिस आती है और वहाँ वो देखती है कि वहाँ के सभी लोग उसे घूर रहे होते हैं और उसके बारे में बात कर रहे होते हैं। फिर होंगजू मिस्टर गोंग से मिलती है। मिस्टर गोंग से होंगजू को पता चलता है कि उसने जो अपना लव कन्फेस किया था मिस्टर क्योंग को, उस कन्फेशन की फ़ोटो लेकर किसी ने सोशल मीडिया पर पोस्ट कर दिया है। ये सब जानने के बाद होंगजू सिनियू के पास आती है क्योंकि होंगजू को लगता है कि ये सब सिनियू ने ही किया है। सिनियू होंगजू को बताता है कि जिस एंगल से इस कन्फेशन की फ़ोटो ली गई है उस उस एंगल पे मैं खड़ा नहीं था, इसका मतलब ये है कि ये किसी और का ही काम है। इसके बाद होंगजू अपने घर आती है और घर के बाहर उसे एक पार्सल मिलता है। उसे एक बहुत ही बड़ा बॉक्स मिलता है। उस बॉक्स को लेकर वो अपने घर के अंदर आ जाती है। उस बॉक्स के अंदर खाने पीने की ऑर्गेनिक चीज़ें होती हैं। उसे उस बॉक्स के अंदर से बकरी का दूध मिलता है। उस दूध को देख के उसे याद आता है कि उसने जो विश पूरी करने वाली बुक के अंदर एक मंत्र देखा था, वो प्यार करने वाला मंत्र था।
और उस मंत्र को पूरा करने के लिए बकरी का दूध चाहिए था। होंगजू को मिस्टर क्योंग की तरफ से जो रिजेक्शन मिला था उसके बाद वो सोचने लगती है कि क्यों ना प्यार करवाने के मंत्र को पढ़ा जाए और उसे इस्तेमाल किया जाए। होंगजू उस मंत्र को पूरे रिचुअल के साथ पढ़ती है और सभी स्टेप्स को फॉलो करती है जो उस किताब में लिखा था। एक तरफ होंगजू प्यार करवाने के मंत्र के घोल को बना रही होती है और, दूस और दूसरी तरफ हम देखते हैं कि सिनियू की कार में तबीयत खराब हो रही होती है। यहाँ हम देखते हैं कि सिनियू को फिर से वही रेड ब्लडेड हैंड छू रहा होता है। सिनियू उस हाथ की वजह से काफ़ी ज़्यादा परेशान हो रहा होता है और कार को अच्छे से ड्राइव भी नहीं कर पा रहा होता है। सिनियू की कार का बैलेंस बिगड़ जाता है और उसकी कार उन गमलों से जाके टकरा जाती है जो होंगजू ने लगवाए होते हैं। और इसी के साथ इस सीरीज़ का ये पार्ट यहीं पर ही एंड हो जाता है।